हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, Assam Rifles में 10वीं, 12वीं, आईटीआई और डिप्लोमा पास स्टूडेंट्स के लिए एक परमानेंट वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है और आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी वैकेंसी के नोटिफिकेशन की संपूर्ण जानकारी देंगे और बताएंगे कि इसमें किन पदों पर कितनी भर्ती निकाली गई है, किन पदों पर क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, कैसे आपको इस वैकेंसी में अप्लाई करने, करना है और सारी जानकारी इस वैकेंसी की आपको आज मिलने वाली है। स्टूडेंट्स, ये नोटिफिकेशन आप हमारे TELEGRAM से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो स्टूडेंट, Assam Rifles की इस वैकेंसी में जो पोस्टें निकाली गई है, कितने पद निकाले गए हैं, वो आप इस पीडीएफ में नीचे की ओर देख सकते हैं। इसमें आप देखेंगे स्टेट वाइज जो पद निकाले गए हैं उसकी जानकारी दी हुई है। जैसे कि सबसे पहले जो आंध्र प्रदेश है वहां पर आप देखेंगे कि जो पद निकाले गए हैं उनके नाम यहां दिए हुए हैं और कितने पद निकाले गए हैं उनकी संख्या आपको बगल में दी हुई है। ये जो वैकेंसी है ये भारत के काफी सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरी के लिए निकाली गई है, जिसकी जानकारी आप नीचे की ओर देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप अपने स्टेट में निकाले गए पद देख सकते हैं। अब इन पदों पर अप्लाई के लिए क्या एलिजिबिलिटी है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि ट्रेड ब्रिज एंड रोड की जो वैकेंसी निकाली गई है, इस पोस्ट पर जो वैकेंसी निकाली गई है, यहां मैंने अलग-अलग क्वालिफिकेशन के लिए अलग-अलग कलर यहां पर असाइन किया हुआ है। जैसे जो ग्रीन वाला जो वैकेंसी है ये डिप्लोमा वालों के लिए है। इसी तरीके से जो नेवी ब्लू कलर की वैकेंसी है, जो लाइट ब्लू कलर की जो वैकेंसी है ये ट्वेल्थ वालों के लिए है। पिंक कलर की वैकेंसी है आईटीआई वालों के लिए। मैं एक एक करके आपको बताता हूं। सबसे पहले आप देखेंगे ट्रेड ब्रिज एंड रोड की जो वैकेंसी है ये डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स के लिए है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए और जो रैंक रखी गई है वो नायब सूबेदार की रखी गई है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे कि आंध्र प्रदेश में नायब सूबेदार की आप पोस्ट देख सकते हैं, एच वाले कॉलम में है और इसकी दो पोस्टों पर वैकेंसी निकाली गई। इसी तरीके से अन्य स्टेट में भी आप ये पोस्ट देख सकते हैं और इसकी एलिजिबिलिटी देख के आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है वो है ट्रेड रिलीजियस टीचर, जिसके लिए नायब सूबेदार पोस्ट रखी गई है और जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन रखी गई है संस्कृत और आ, आ, हिंदी भाषा में। ठीक है, इसी तरीके से क्लर्क की वैकेंसी है जिसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं और इसमें अप्लाई करने के लिए बारहवीं पास होना जरूरी है। और इसमें आपका एक स्किल टेस्ट भी होगा जिसमें इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग का आपका टेस्ट लिया जाएगा। अगली पोस्ट है trade operator radio and line. इसमें अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट को ट्वेल्थ पास होने 10th पास होने के अलावा उसका आईटीआई होनी चाहिए दो वर्षीय, जो कि रेडियो एंड टेलीविजन में हो सकती है। साथ ही इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कैंडिडेट्स में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ट्वेल्थ पास है और आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स रही है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अगली पोस्ट है ट्रेड रेडियो मैकेनिक की। इसमें अप्लाई करने के लिए 10th पास होने के बाद कैंडिडेट की को डिप्लोमा होना चाहिए और डिप्लोमा जो है electronics, telecommunication, computer, electrical, radio and television technology में आपका होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर आपकी ट्वेल्थ पास है, जिसमें आपके 50 प्रतिशत फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगली वेके, अगली वैकेंसी है ट्रेड पर्सनल असिस्टेंट की, जिसमें अप्लाई करने के लिए मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको बारहवीं पास होना जरूरी है। बारहवीं पास होने के बाद आपका एक ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें कंप्यूटर टाइपिंग आपकी चेक की जाएगी। अगली पोस्ट है ट्रेड लेबोरेटरी असिस्टेंट की, इसमें अप्लाई करने के लिए केवल आपका दसवीं पास होना जरूरी है और दसवीं में आपके सब्जेक्ट इंग्लिश, मैथ्स, साइंस और बायो होना चाहिए, ठीक है। इसमें अप्लाई करने के लिए एज लिमिट 18 से 23 वर्ष रखी गई है। एज लिमिट में जो छूट है वो भी मैं आगे आपको बताने वाला हूं, ठीक है। आगे अगली जो पोस्ट है वो है ट्रेड नर्सिंग असिस्टेंट की, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास होना जरूरी है और दसवीं में आपके इंग्लिश, मैथ, साइंस और बायो होना जरूरी है। इसमें जो पोस्ट आपकी जो रैंक रहेगी वो राइफलमैन की रहेगी, ठीक है। अगली जो पोस्ट है वो है ट्रेड वेटरनरी फील्ड असिस्टेंट की, इसमें अप्लाई करने के लिए आपका बारहवीं पास होना जरूरी है और साथ ही आपका डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए वेटरनरी साइंस में, ठीक है। और इसके अलावा आपका एक साल का अनुभव भी इसमें मांगा गया है। इसमें जो आपकी रैंक रहेगी वो होगी वारंट ऑफिसर की, ठीक है। तो जो रैंक है वो आप अपनी स्टेट वाइज जो वैकेंसीज है उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी हमें एलिजिबिलिटी की बात कर रहे हैं। इसके बाद है ट्रेड फार्मासिस्ट की वैकेंसी, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको बारहवीं पास होना चाहिए और इसके अलावा आपको डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए फार्मेसी में, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पोस्ट है ट्रेड वॉशरमैन की, इसमें आप केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से फीमेल सप्लाई, फीमेल सफाई, बार बार कुक, मेल सफाई, इसमें केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट है ट्रेड एक्सरे असिस्टेंट की, इसमें अप्लाई करने के लिए आपका डिप्लोमा बारहवीं पास के बाद रेडियोलॉजी में डिप्लोमा होना चाहिए। अगली पोस्ट है ट्रेड प्लम्बर की, ठीक है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं के बाद आपकी आईटीआई प्लम्बर ट्रेड में होनी चाहिए। अगली पोस्ट है ट्रेड सर्वेयर की, इसमें आपकी आईटीआई सर्वेयर ट्रेड में मांगी गई है। ट्रेड इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई इलेक्ट्रीशियन में मांगी गई है। इसी तरीके से ट्रेड इलेक्ट्रिकल फीटर सिग्नल में केवल दसवीं पास कैंडिडेट जिनके दसवीं में साइंस, मैथ्स और इंग्लिश सब्जेक्ट है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट है ट्रेड लाइनमैन फील्ड की, इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी दसवीं पास होना चाहिए और दसवीं के बाद आपकी आईटीआई होनी चाहिए और आईटीआई आपकी इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में होना चाहिए। अगली पोस्ट है ट्रेड इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक व्हीकल, इसमें अप्लाई करने के लिए दसवीं पास होने के अलावा आपका जो आईटीआई है वो मोटर मैकेनिक ट्रेड में मांगा गया है। अगली जो पोस्ट है जो कि लास्ट पोस्ट है वो है ट्रेड ड्राफ्टमैन की, इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं और जो रैंक रखी गई है वो वारंट ऑफिसर की रखी गई है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको बारहवीं पास होना जरूरी है और साथ ही आपका तीन वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए आर्किटेक्चरल असिस्टेंटशिप में, ठीक है। तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टूडेंट ये तो बात हुई यहाँ पर निकाली गई वैकेंसी में पोस्टों की और उसमें एलिजिबिलिटी की। आगे मैं आपको बता दूं जो एज लिमिट है उसमें छूट दी गई है, जैसे कि अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में तो आपको पांच वर्ष की छूट मिल जाएगी, ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को तीन वर्ष की छूट मिल जाएगी। अब बात करते हैं इस वैकेंसी में अप्लाई करने के प्रोसेस की। अप्लाई आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा और ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट यहाँ रखी गई है वो 19 मार्च लास्ट डेट रखी गई है। 19 मार्च से पहले आपको इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और 17 फरवरी से इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन फॉर्म होना अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। ऑनलाइन फॉर्म आपको Official Website से अप्लाई करना पड़ेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूंगा। ऑनलाइन फॉर्म खोलकर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आ, आप देख सकते हैं दो तरह की पोस्ट है, ग्रुप सी की और ग्रुप बी की। ग्रुप बी की जो पोस्ट है जिसमें रिलीजियस टीचर और ब्रिज एंड रोड पोस्ट है, उसमें अप्लाई करने के लिए दो सौ रुपए शुल्क यहाँ पर रखा गया है और ग्रुप सी की जो पोस्ट है उसमें अप्लाई करने के लिए सौ रुपए शुल्क रखा गया है। ये शुल्क आपको जो यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया गया है उस अकाउंट नंबर में आपको ऑनलाइन पेमेंट के द्वारा जमा करना पड़ेगा। इसके अलावा जो एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं रखा गया है, उनके लिए बिल्कुल निःशुल्क यह रहने वाला है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, एक कैंडिडेट केवल एक ही पोस्ट पर अप्लाई कर सकता है। अब बात करते हैं सिलेक्शन के प्रोसीजर की, तो इसे आप ध्यान से समझिएगा। सिलेक्शन के प्रोसीजर के लिए सबसे पहले यहाँ फिजिकल स्टैंडर्ड रखे गए हैं, जो कि आप पोस्ट वाइज देख सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, जो उन्नीसवें नंबर पर है जो नायब सूबेदार, वारंट ऑफिसर, काफी सारी जो पोस्टें हैं उसकी आप यहाँ पर देख सकते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड क्या मांगे गए हैं, जिसमें एक मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सेवन, वन सेवेंटी सेंटीमीटर चेस्ट रखा गया है और फिर नॉर्मली 80 सेंटीमीटर चेस्ट रखा गया है, ठीक है, और एक्सपेंड होने पर 85 सेंटीमीटर चेस्ट रखा गया है। और इसके अलावा जो अदर पोस्ट है उनमें भी जो फिजिकल स्टैंडर्ड है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें सिलेक्शन किस तरीके से होगा वो आप समझ लें। सबसे पहले आपका फिजिकल स्टैंडर्ड चेक देखा जाएगा। इसके अलावा आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें मेल कैंडिडेट्स की 5 किलोमीटर की दौड़ होगी, जो कि उन्हें 24 मिनट में कंप्लीट करनी पड़ेगी। वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर की दौड़ होगी, जो कि उन्हें 8 मिनट 30 सेकंड में पूरी करनी पड़ेगी। लद्दाख रीजन के अगर आप कैंडिडेट है, लद्दाख रीजन में आप निवास करते हैं तो आपके लिए अलग तरह का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। इसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्लियर कर लेने के बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा, जिसमें आपको पास या फेल होने पर अगले राउंड के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। अगला राउंड होगा आपका रिटन टेस्ट का। रिटन टेस्ट आपका 100 मार्क्स का होगा और 100 मार्क्स में अगर आप जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है आपको 35% पासिंग मार्क्स लाने पड़ेंगे और अगर आप एससी और एसटी ओबीसी कैंडिडेट है आपको 33% पासिंग मार्क्स लाने पड़ेंगे, ठीक है। रिटन टेस्ट क्लियर कर लेने के बाद आपका मेडिकल होगा और मेडिकल को भी क्लियर करने के बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, जिसमें जो कैंडिडेट्स होंगे जो सेलेक्ट किए जाएंगे ट्रेनिंग के लिए फाइनली उनकी मेरिट जारी की जाएगी और ये जो मेरिट है ये Official Website Assam Rifles की उस पर जारी कर दी जाएगी। तो स्टूडेंट ये इंपॉर्टेंट चीजें इस वैकेंसी की मैंने आपको बताई है। इसके अलावा अगर आपको किसी प्रकार का इस वैकेंसी में कंफ्यूजन है तो यहाँ पर आ, नंबर दिए हुए हैं, इन पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, साथ ही ईमेल आईडी भी दी हुई है, ठीक है। आप हमें कमेंट करके और हमारे TELEGRAM ग्रुप पर भी अपना कोई समस्या हमें हमसे पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट इसमें मैं आपको लास्ट एक और चीज बता दूं, इसकी जो रैली होने वाली है वो 1 मई 2023 को होने वाली है, ठीक है। और ये जो रैली है और जो ये फिजिकल टेस्ट वगैरह है ये कहां पर होंगे इसकी जानकारी भी आपको ईमेल पर एसएमएस के द्वारा दे दी जाएगी। फिलहाल जो यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड के टेस्ट सेंटर है वो भी यहाँ पर बताया गया है, जो कि सातवें नंबर के पॉइंट में आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट इस वैकेंसी के लिए आप जरूर अप्लाई कर दें। साथ ही आईटीआई से जुड़ी, डिप्लोमा से जुड़ी वैकेंसीज की जानकारी के लिए, अपडेट्स के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल icon जरूर दबा दें, क्योंकि हम ऐसी इंफॉर्मेशन रेगुलर अपडेट करते रहते हैं और सब्सक्राइब करने पर यह इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो स्टूडेंट मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर।